आप देख रहे हैं Jai Bharat TV.
पहले चरण का मतदान देश में निपट चुका है, दूसरे चरण की तैयारी चल रही है और जो पहला चरण हुआ वो कई लोगों के लिए आई ओपनिंग था। एक तो इलेक्शन कमीशन को पहला झटका ये लगा कि लगातार तैयारी हो रही थी, करोड़ों रुपया खर्च किया गया था कि मतदाता वोट देने आए, लेकिन ऐसा होता नहीं दिखा। एक तो परसेंटेज कम हुआ है। क्या आने वाले समय में, क्योंकि अगर गर्मी को एक कारण बताया जा रहा है या छुट्टियों को कारण बताया जा रहा है, तो आने वाले समय में स्थिति और आगे बढ़ सकती है। अगर ऐसा होता है, यही ट्रेंड आगे रहता है, तो क्या इस दफ़ा लोकसभा चुनाव में मतदान प्रतिशत घटने जा रहा है? और इस सब के बीच BJP क्या सोच रही है, उसकी रणनीति कैसे चल रही है? क्योंकि पहले चरण के मतदान के बाद जाहिर तौर पर भाजपा की स्ट्रेटजी भी अपने आप में बदलेगी या और ताकत से और प्लानिंग के साथ BJP जा रही होगी। राज्यसभा सांसद नरेश बंसल इस वक्त हमारे साथ बातचीत के लिए। सर, झटका तो सभी के लिए है, इलेक्शन कमीशन के लिए तो है ही, देश के लोगों के लिए भी है कि ये नहीं सोचा था कि मतदान इस तरह से कम होता जाएगा। क्या आने वाले समय में ट्रेंड बदलेगा?
निश्चित रूप से पहले चरण का मतदान था और कुछ राज्यों में बढ़ा है, कुछ राज्यों में कम हुआ है। कम होना एक चिंताजनक है क्योंकि हम सबका प्रयास रहता है कि देश में साक्षरता भी बढ़ी है, प्रत्येक व्यक्ति चुनाव में अपना वोट करे, स्थिर सरकार चुनने के लिए वोट करे, स्थायी सरकार चुनने के लिए वोट करे, मजबूत सरकार चुनने के लिए वोट करे, विकास का काम करने वाली सरकार के लिए वोट करे। तो ये सबकी अपेक्षा रहती है। अब ये विश्लेषण किया जाएगा कि कौन-कौन से कारण रहे जिसके कारण मतदान कुछ कम रहा।
अगले जो, जो दूसरा चरण तो सर शुरू होने वाला है, उसमें भी क्या उत्तर प्रदेश में भी आज सीटें हैं। लगभग जो पहला चरण हुआ वो पूरा लगभग एक पूरा देश ही आ गया था उसमें, पूर्वोत्तर से लेकर तमाम दक्षिण से लेकर यहाँ तक की सीटें थी। तो ऐसा लग रहा है कि अगर ये इसमें कुछ और किए जाने की आवश्यकता है क्या? कई लोगों ने पहले अपील की थी लोगों से बाहर निकलने के लिए, इसको और बढ़ाने की आवश्यकता है?
निश्चित रूप से मतदाताओं को बार-बार अपील करने की भी आवश्यकता है, उनसे व्यक्तिगत संपर्क की भी मुझे लगता है आवश्यकता है और अधिक, जिससे मतदाता को प्रेरित किया जा सके कि वो मतदान केंद्र तक आकर के अपना वोट करे।
विपक्ष का कहना यह है सर कि जो मतदान प्रतिशत कम हुआ है उसके पीछे वोटर की निराशा है। मौजूदा सरकार के 10 साल की जो एक तरह से या कहें कि एंटी इनकम्बेंसी थी, क्या उससे निराश होकर जनता घर में बैठ गई?
नहीं, ये विपक्ष अपनी हताशा और निराशा को छुपाने के लिए इस प्रकार की बात कर रहा है। यदि आप मुख्य रूप से देखेंगे, विश्लेषण करेंगे तो पहला कारण ये लगेगा कि विपक्ष की हताशा और निराशा के कारण, एक तरफा चुनाव होने के कारण विपक्ष ने जो मजबूती से लड़ना चाहिए था, जो विपक्ष के नेताओं कार्यकर्ताओं को, वोटर को, अपने वोटर को निकालने के लिए काम करना चाहिए था, वो उन्होंने नहीं किया। इसके कारण वोट परसेंटेज गिरा है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का अभी दो दिन पहले एक बयान आया, उन्होंने मंच से इस बात को कहा जो मुसलमान और मंगलसूत्र को लेकर हो रही है। विपक्ष ये कह रहा है कि वोटिंग के बीच में ये ध्रुवीकरण की राजनीति हुई है और इसकी शुरुआत प्रधानमंत्री ने खुलेआम कर दी है।
नहीं, शुरुआत तो इसमें उनके घोषणा पत्र ने की है। उनके घोषणा पत्र में जो चीज़ें आएंगी उसके बारे में जनता को बताना हमारा कर्तव्य है और वही प्रधानमंत्री जी ने किया है।
सर, तीन तलाक जैसा एक बड़ा मुद्दा था, उसको सरकार ने तीन तलाक का कानून लेकर आए। ये भी कहा गया कि पिछला जो 2019 का चुनाव था उसमें बड़ी संख्या में मुस्लिम वोटर्स जो थी, महिलाएं, उन्होंने भाजपा को वोट किया है। क्या इस बयान के बाद आपको लग रहा है कि वो जो अच्छे काम भाजपा पसमानदा मुस्लिमों तक जा रही थी, पिछड़े जो मुसलमान थे उन्हें मुख्यधारा में लाने की कोशिश कर रही थी, क्या उस पर कोई गतिरोध पैदा होगा इस बयान के बाद? यानी कि ये कहें कि गंगा में बहुत पानी बह चुका है।
नहीं नहीं, अब जिनको मालूम है, जिन जो लाभार्थी हैं, उन्होंने देखा है कि पिछले 50-60 सालों में उनका वोट तो बहका करके लिया गया, उनको गुमराह किया गया, लेकिन उनको सामाजिक दृष्टि से ऊंचा उठाने का काम अगर किसी ने किया है तो 10 वर्षों में नरेंद्र मोदी जी की सरकार ने किया है। चाहे वो तीन तलाक हो, चाहे 80 करोड़ लोगों को मुफ्त राशन हो, प्रधानमंत्री आवास हो, उज्ज्वला के गैस कनेक्शन हो, मुद्रा लोन हो, स्वनिधि योजना के हो, जल नल से जल हो और कैशलेस इलाज हो, सब प्रकार की जो सामाजिक सुरक्षा की योजनाएं हैं उनका सभी वर्गों को लाभ मिला है।
अभी क्या लग रहा है आपको, भाजपा 400 प्लस हो रही है? जैसा वातावरण पहले था अभी भी पार्टी को यही महसूस हो रहा है देश में?
निश्चित रूप से एनडीए 400 पार करेगा। ये वोटिंग का ट्रेंड भी बता रहा है, क्योंकि आपको लगता होगा कि 4-5% कम होने से कोई बहुत बड़ा अंतर आ रहा है, क्योंकि हम बहुत बड़े-बड़े उससे जीते थे और क्योंकि विपक्ष की निराशा है इसलिए विपक्ष का वोट कम पड़ा है।
पिछली बार सर छः छः परसेंट ऊपर गया था, आप 300 प्लस हुए।
हमको भरपूर वोट मिला है, हमको, हमको भरपूर वोट मिला है और आगे के चरणों में भी भरपूर वोट मिलेगा।
बहुत शुक्रिया। तो ये थे राज्यसभा सांसद नरेश बंसल, जिनका ये कहना है कि 400 प्लस का जो नारा BJP ने जिससे शुरुआत की थी उस पर कायम है और जो वोटिंग परसेंटेज कम हो रहा है उसका BJP का ये कहना है कि वो पार्टी के हित में है। निराशा जिन लोगों को विपक्ष ये कह रहा है कि केंद्र की सरकार से निराश होकर लोग घर में बैठे, वो कांग्रेस की तरफ नहीं गया है वो वोट बैंक। कैमरामैन मयूर उपाध्याय के साथ हेमंत, Jai Bharat TV.